गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी स्वीट या मिठाई की रेसिपी, जो हम लोग जनरली जब भी कुछ मीठा खाने का मन होता है तो बनाते हैं। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ थोड़ी सी डिफरेंट स्टाइल में खीर। और ये नॉर्मल जैसे खीर हम लोग बनाते हैं, बस वैसी ही खीर है, बस मैंने इसमें थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट किया है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने आधे कप से कम चावल लिए थे और आधे कप से भी कम सिमैयाँ ली थी। तो सिमैयों को मैंने थोड़ा सा घी डाल के, देसी घी डाल के इसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। ये हल्की सी जो है ब्राउन सी हो जाएँगी, गोल्डन ब्राउन सी हो जाएँगी। बस तब तक ही हमें इन्हें रोस्ट करना है। इस सिवैयों को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। और हाँ, मार्केट में रोस्ट की हुई सिवैयाँ भी मिलती हैं, आप चाहें तो वो यूज़ कर सकते हैं। तो घर में आपको रोस्ट करने का झंझट नहीं रहेगा। तो ये देखिए, बस सिवैयों को मैंने रोस्ट कर लिया। देखिए हल्का हल्का सा ब्राउन कलर हो चुका है, बस इसे हम निकाल लेंगे। और ये मैंने क्या किया है, जो चावल था उसको मैंने थोड़ा सा मोटा पीस लिया है, हल्का सा रुक रुक के दो बार मैंने मिक्सी को घुमाया है बस। और बहुत एकदम पाउडर नहीं बना, बहुत हल्का सा। और थोड़े से दो से तीन चम्मच चावल मैंने साबुत रोके हुए हैं। और बस अभी क्या करेंगे, अभी हम फिर से इसमें एक चम्मच डालेंगे घी और जो चावल हमारे थे मैं उनको इसमें थोड़ा सा भूनूँगी। चावलों को क्या, खीर को अगर खीर में जो भी आप चावल डाल रहे हैं उनको थोड़ा सा आप भून लेते हैं ना घी में, तो उनका एक सोंधापन सा टेस्ट आने लगता है और बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है। तो बस फटाफट से मैं वो साबुत चावल और जो मैंने थोड़े से मिक्सी जार में पीसे हुए थे चावल, उनको दोनों को मिला के मैं अच्छे से यहाँ पे भून लूँगी घी में। इसमें भी जब थोड़ी सी भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी उसके बाद ही हम इसमें अगला इंग्रेडिएंट जो हमारा है वो यूज़ करेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल मेथड है खीर बनाने का, आप बहुत ही ईज़िली बना सकते हैं। और वैसे भी खीर तो सभी को बनानी आती है, लेकिन एक बार ये इस तरीके से चावल और सिमैया मिक्स करके आप इसकी खीर बनाइए, बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है। तो बस इसी तरीके से हम इसे भून लेंगे। मुश्किल से मुझे दो से तीन मिनट लगे थे चावल को घी के साथ भूनने में, और दो से तीन मिनट में ही ये अच्छे से मतलब इसमें खुशबू आने लगी थी। और बस इसे चलाते हुए भूनेंगे। इसे हमें चलाना बहुत ज़रूरी है, वरना हमारा जो चावल है वो नीचे लग सकता है। तो बस चावल अच्छे से भुन चुका था। उसके बाद मैंने क्या किया हुआ, इसमें मैंने डाल दिया है आधा लीटर दूध। तो आधा लीटर दूध में मैंने थोड़ा सा कुछ कम दूध डाला है, क्योंकि मैं छोटे से छोटा पैन है ना, तो उसमें अगर पूरा दूध मैं डालूँगी तो जो उबाल आएगा तो वो दूध फिर बाहर गिरने लगेगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा करके डाला। अगर आप बड़े बर्तन में बनाएं तो पूरा दूध एक साथ डाल सकते हैं। और देखिए चावल को भी मैंने चावल के साथ ही दूध को डाल दिया। उसके बाद तुरंत मैंने जो सिमैया मैंने रोस्ट करके रखी हुई थी उन्हें मिक्स कर दिया है। और बस इसी तरीके से हम अच्छे से मिला देंगे और ढक के तीन से चार मिनट या पाँच मिनट तक हम इसे कुक करेंगे। तो ये पाँच मिनट के बाद मैं इसे देख रही हूँ खोल के।
और आप देख सकते हैं चावल और से जो सिवैयाँ वो बहुत ही अच्छे से कुक हो चुके हैं। चावल हमारा बिल्कुल भी कच्चा नहीं लग रहा है। उसके बाद हम जब ये खीर मेरी आलमोस्ट बन के रेडी हो रही है, तभी मैंने इसमें डाल दिया है दो चम्मच जो ड्राई फ्रूट्स पाउडर होता है उसे, और दो से तीन चम्मच मैं इसमें डालूँगी पाउडर, मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालिए, अगर नहीं चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। इससे क्या होगा, मिल्क पाउडर डालने से एक क्रीमी सा फ्लेवर आएगा, जो खीर हमारी होगी बहुत ही क्रीमी सी बनेगी। इसमें हमें अलग से कोई भी मावा या कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है। और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप करके आप इसमें मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। जो घर में दूध गर्म करने के बाद जो मलाई दूध पे पड़ती है, आप उसे भी डाल सकते हैं। उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मिल्क पाउडर और ड्राई फ्रूट्स पाउडर दोनों को हम अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और चलाते ही आप देख सकते हैं कितनी क्रीमी सी ये बन के रेडी हुई है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे इलायची। तो इलायची मैंने हरी इलायची ली है जिसे मैंने बीच से तोड़ लिया था और ये दो से तीन इलायची हैं, बस इसे मैं डाल दूँगी। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर हम इसे और पकाएँगे ताकि जो भी इलायची का फ्लेवर है वो अच्छे से खीर में मिक्स हो जाए। उसके बाद हम डालेंगे इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। अगर आप चीनी नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसमें कंडेंस मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप बहुत ज़्यादा मतलब हेल्थ कॉन्शियस हैं और आप चीनी एकदम अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसमें जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। जब आपकी खीर पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए, पक जाए, उसके बाद आप गैस की फ्लेम को ऑफ़ करिएगा। उसके बाद आप इसमें दो से तीन या चार चम्मच जो भी जैसा भी आपका मीठा खाने का टेस्ट हो, आप उस हिसाब से जैगरी पाउडर को इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैंने डाल दिया हुआ चीनी चीनी को भी मैं बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी किशमिश, जो मैंने थोड़े से चॉप करके रखे हुए थे, वो डाल दूँगी। बादाम है और कुछ काजू हैं। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मनपसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसे भी आप खाना खाना चाहें, कम या ज़्यादा, क्योंकि मेरे यहाँ ड्राई फ्रूट्स खीर में बहुत ही कम खाना पसंद किया जाता है। तो मैंने थोड़े से ही डाले हैं, बहुत ज़्यादा मैंने नहीं डाले हुए हैं, लेकिन फिर भी ये खीर बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हुई थी। आप लोग प्लीज़ एक बार इस तरीके से खीर बना के रेडी करिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है। और इसे चलिए खीर बन के रेडी हो चुकी है, चलिए इसे हम कर लेते हैं सर्व। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो प्लीज़ आप लोग बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। और ये स्पेशली बच्चों को बहुत ही पसंद आती है सेवई खीर रेसिपी।
तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। ऊपर से मैं थोड़ा सा गार्निश करूँगा ड्राई फ्रूट्स के साथ और बस फटाफट से इसे हम कर देंगे सर्व। तो चलिए बाय बाय, मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।